नमस्कार मैं अमरेंद्र थिवारी ओल टाइम पॉब्लिक इंडिया पे आप सभी का स्वागत करता हूँ दोस्तो सियासत भी गजब का खेल खेल रही है तमाम दावे और तमाम उठापटक के बीच मंत्री मंदल विस्तार की जारखंड में तारिखें तै हो गई है और इससे जनता को काफी खुशिया है जनता कह रही है कि अब ठीक तरीके से विकास कारे हो सकेगा ये देखने वाली बात होगी कि हमन सोरेन सरकार जनता की अपेक छाओं पे कितना खड़ा उतरती है लेकिन आज 28 जनवरी को मंत्री मंदल विस्तार की तारिखें तै हो गई है शाम को 4 बजे सपत ग्रहन एक तरीके से मंत्रियों का होगा मंत्री मंदल विस्तार में कौन बनेगा मंत्री? ये तो देखने वाली बात होगी लेकिन फिलहाल कॉंग्रेस को चार मंत्रीपद मिलेंगे पहले से ही दो उनके रामेश्वर उराओं और आलमगीर आलम मंत्री मंदल में सामिल है और अब दो और मंत्रीपद मिल सकता है कहा जा रहा है राजनितिक पंडितों के अनुसार कि मंत्रीपद दिपिका पांडे सिंग को मिल सकता है बन्ना गुपता को मिल सकता है आईए हम आपको बताते हैं जामुमों से जो फाइनल लिस्ट निकल कर आ रही है सुत्रों के हवाले से जो खबर मिल रही है उसमें मंत्री पत किस किसको मिल सकता है पहला इस्टिफन मरांडी का नाम आ रहा है दूसरा जोबा माजी का नाम आ रहा है मितलेश ठाकुर का नाम आ रहा है हाजी हुसेन अंसारी का नाम आ रहा है और मैं आपको बता दू कि कुछ ऐसे भी लोग हैं जैसे कि कुछ दावेदार ऐसे भी है जिस पे की लगतार सस्पेंस बना हुआ है ये देखने वाली बात होगी कि चमपई सोरेन और किस तरीके से क्या आदिवासियों के वोट बैंक को अर्वसंख्यों के वोट बैंक को और बहुजन दलित वर्द के वोट बैंक को किस तरीके से जामुमो साजने में मंत्री मंदल विस्तार में काम्याब होती है ये देखने वाली बात होगी फिलाल हैमन सोरेन सरकार के उपर कॉंग्रेस ने एक बड़ा प्रस्णिचिन लगाया था और आज उसकी समापती हो सकती है आज मंत्री मंदल विस्तार होगा और देखेंगे कि कौन बनेगा मंत्री लेकिन जो नाम हमने आपको बताए हैं यकीन मानिये कमो बेस लिस्ट भी उसी के अनुसार होगी दिपिका पांडे सिंग में जो गुण देख रही है कॉंग्रेस एक तरीके से उन्होंने महगामा मे जो आंदोलन से निकली हुई आंदोलन लगातार वो करती रही थी उसके बाद मंत्री पद उनको मिलना महिला के नाम पे महिला विधायक हैं कौंग्रेस में महिलाओं की अच्छी खासी भागेदारी है तो दिपिका पांडे सिंग को मंत्री पद्देकर महिलाओं में एक अल और दो बिधायकों को और जुडाव हो सकता है बंधू तिर्की पर सस्पेंस नहीं है लेकिन इर्फान अंसारी ने परदी पियादव को रिजेक्टेड माल बताया है और कॉंग्रेस में लेने पर धमकी दी है कि कारेकारी अध्यक्षपत से वो इस्तिपाद दे सकते हैं कॉ कॉंग्रेस को इस वक्त फूख फूख कर कदम रखने की जौरत है वो इर्फान अंसारी को नाराज करके अल्पसंख्यकों में गलत संदेश भी नहीं देना चाहेगी तो फिलाल देखिए मंत्री मंदल में स्तार जब 4 बजे होगा तो कौन बनेगा मंत्री तब हम फिर से लो सब्सक्राब